तो chickenchap के लिए मैंने लिया है यहाँ पे डेढ़ किलो चिकन, उसको बड़े बड़े चाप के पीसेस में काट लिया है और मैं अभी उसमें डालूंगी एक कटोरी दही। उसके बाद मैं डालूंगी तीन से चार टेबलस्पून Onion Paste, प्याज का पेस्ट। उसमें मैंने दो से तीन आ, हरी मिर्च भी डाल दी है। ऑलमोस्ट चार टेबलस्पून प्याज का प्याज पेस्ट के बाद मैं डालूंगी दो चम्मच दो tablespoon ginger garlic paste. उसके बाद मैं डालूंगी बिरयानी मसाला। वो बिरयानी मसाला कैसे बनाते हैं वो मैं और एक वीडियो में है मेरे चैनल में, वो आप देख लीजिएगा। सो, बिरयानी मसाला मैं यहाँ पे डालूंगी दो टीस्पून। उसके बाद मैं डालूंगी गुलाब water, rose water. Rose water मैं डालूंगी तीन आ, तीन टीस्पून या फिर एक टेबलस्पून। अभी मैरिनेशन के टाइम थोड़ा सा डालेंगे, अगर फिर आ, मतलब डिपेंड करता है ब्रांड टू ब्रांड इसका स्मेल और स्ट्रेंथ। सो अगर आपको लगता है थोड़ा कम लग रहा है तो आप जब बनाएंगे ये chickenchap तब भी डाल सकते हैं। और मैं डालूंगी एक ड्रॉप मीठा अतर। ये आप कोई भी रेगुलर ग्रॉसरी स्टोर में आपको मिल जाएगा। अभी मैं डालूंगी स्वाद अनुसार नमक। बाद मैं डालूंगी लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून, क्योंकि मैंने ऑलरेडी हरी मिर्च डाली थी प्याज पेस्ट के साथ, तो इसलिए अभी थोड़ा सा ही दूंगी। और डालूंगी एक टीस्पून हल्दी पाउडर, हीप्ड टीस्पून डाला है मैंने। और डालूंगी जीरा पाउडर, ये भी एक टीस्पून। मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करके ए, मैं एक डब्बे में डाल के उसको मैं मैरिनेट करने के लिए, आपको अगर जल्दी है तो एक से दो घंटा मैरिनेट कीजिए, अच्छा होगा अगर आप इसको ओवरनाइट मैरिनेट करके रख दें। अभी देख लेते हैं chickenchap का मैरिनेशन के बाद का प्रोसेस। ये रहा हमारा आ, जो मैरिनेटेड चिकन है वो मैंने एक एक से डेढ़ घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रख दी थी। अभी मैं एक पैन में तेल गरम कर ली हूँ, उसमें मैं एक एक करके इसमें से सिर्फ मसाला को छुड़ा के सिर्फ चिकन पीसेस डाल दूंगी फ्राई करने के लिए।
मेरे पास आठ से नौ पीस चिकन है, तो एक बैच में नहीं होगा, मैं दो दो बैच में फ्राई करूंगी। अभी मैंने पांच पीसेस डाल दिया और चार पीसेस रह जाएगा, वो मैं नेक्स्ट बैच में फ्राई करूंगी। अभी देखिए एक साइड ऑलमोस्ट अच्छे से फ्राई हो गया। मैं अभी इन लोगों को पलट दूंगी। ये देखिए कैसे अच्छा से गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। हाई हीट में ही फ्राई करेंगे, लो कर देने से क्या होगा, चिकन से बहुत सारा पानी निकल जाएगा, ऑयल हो जाएगा, तो उसको फिर जब चाप बनाएंगे तो फिर उसके साथ भी उबलेगा, तो इसीलिए अभी ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट तक ही cook करेंगे। इसलिए हम लोग कंटिन्यूअस हाई हीट में ही फ्राई करते रहेंगे इसको। देखिए मैंने पलटने के बाद सारे कितना अच्छा कलर भी आ गया है। अभी देखिए अच्छे से फ्राई हो गया है। मैं इसको अभी रिमूव कर लूँगी पैन से। ये देखिए हमारे पीसेस चारों तरफ से कितना अच्छा से फ्राई हो गया है। अभी मैं ऐसे ही सेम प्रोसीड्योर में नेक्स्ट बैच भी फ्राई कर लूँगी। तो वही तेल मेरा भी गर्म हो गया, मैं उसमें डालूंगी खड़े मसाले और तेज पत्ते और सूखी मिर्च। तो मैं यहाँ पे दो सूखी लाल मिर्च ले ली हूँ, दो तेज पत्ते, एक एक जाय एक जाय जावित्री का छोटा सा पीस, एक बड़ी इलायची, उसको मैं थोड़ा सा तोड़ ली हूँ, एक छोटी सी जायफल, एक से ढाई इंच सिनेमन। ये सब मैं डालने के बाद मैं उसमें वो जो मैरिनेशन का जो ग्रेवी बचा हुआ था वो ग्रेवी मैं इसमें अभी डाल दूंगी। ये थोड़ा सा टॉस हो जाएगा जब। अभी मैं वो मैरिनेशन का जो ग्रेवी बचा था वो मैं इसमें डाल दूंगी। गैस को अभी मैंने मीडियम फ्लेम पर रखा है, नहीं तो तुरंत जो मैरिनेशन का ग्रेवी में बेसिकली प्याज अदरक लहसुन का पेस्ट है वो तुरंत जल जाएगा, तो इसलिए मैंने थोड़ा गैस को मीडियम फ्लेम में कर दिया।
अभी मैं इसको अच्छे से पाँच से दस मिनट के लिए फ्राई करूंगी। तब तक मैं एक पेस्ट बना लूंगी, वो है ये। इसमें मैंने डाला है चार टेबलस्पून खसखस, पोस्तो जिसे कहते हैं, और चार टेबलस्पून काजू बादाम और दो टेबलस्पून आमंड। आप काजू के बदले में वाटरमेलन सीड्स भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने उसको आधे घंटे के लिए वो सारे सीड्स भिगो के रखे थे, नहीं भी भिगोने से चलेगा। फिर उसको पानी के साथ अच्छे से मिक्सी में पेस्ट कर लीजिए। तो ऑलमोस्ट एक कटोरा वो पेस्ट मैंने कर लिया है। तो मैं वेट करूंगी जब तक ये मसाले थोड़े से पक जाते हैं। वो पानी सूख जाएगा मसाले का, आप देखिएगा अच्छे से तेल के साथ मिक्स हो जाएगा। अभी तेल ये अलग से है, ये अच्छे से एकदम जब पक जाएगा तो वो तेल और मसाला मिक्स हो जाएगा पूरा एक साथ। तो वो कंसिस्टेंसी के तक मैं इसको थोड़ा पकाऊंगी। ये देखिए आ, मैं almost five to seven minutes इसको मीडियम आंच में पकाई हूँ। तो मसाले के साथ तेल भी अच्छे से मिक्स हो गया है और मसाले में से कच्चा का जो कच्चा स्मेल होता है वो भी चला गया है। तो अभी मैं इसमें जो चिकन मैंने सारे फ्राई करके रखे थे वो मैं इसमें डाल दूँगी और इसको इसी में अच्छे से पाँच से दस मिनट के लिए फ्राई करूँगी। और मैं डालूँगी थोड़ा सा शुगर, ऑलमोस्ट हाफ टी स्पून, और इसको अच्छे से मैं इसमें मिक्स कर लूँगी। ये बहुत इजी तरीके से मैं दिखाई ये चाप बनाना, और ज़्यादा कोई आ, मतलब बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स भी नहीं लग रहा है, है और वेरी सिंपल वे में जस्ट मैरिनेशन ही प्रोसेस है। बाकी तो आपको सिर्फ चिकन को एक एक करके फ्राई कर लेना है और फिर ग्रेवी को जैसे नॉर्मली आप ग्रेवी को जस्ट उसको कढ़ाई में सौटे करेंगे, उसमें चिकन डाल के मैंने अच्छे से अभी मिक्स कर लिया। इसको फाइव टू टेन मिनट्स इसी में cook करूँगी। देखिए मेरे ग्रेवी चिकन पीसेस के हिसाब से थोड़ा सा कम है, तो आपका भी ऐसा अगर सिचुएशन हो जाए तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक कप ऑलमोस्ट पानी, उसमें थोड़ा सा मैं मिल्क पाउडर मिला ली। अभी मैंने दस पंद्रह मिनट के लिए पानी डालकर ढक के रखी थी। अभी खोलकर देखते हैं चिकन का आ, मतलब पक गया है कि नहीं।
चिकन अच्छे से पक भी गया है, पानी थोड़ा सा अभी ज़्यादा है। अभी गैस हाई कर देंगे हम लोग, करके वो जो मैंने पेस्ट बना के रखी थी वो मैं पेस्ट पूरा डाल दूँगी और अच्छे से इसको मिक्स कर दूँगी। ये अच्छे से मिक्स करके मैं डाल दूंगी एक एक से दो बूंद मीठा इत्र। इसमें मैं है एक से दो बूंद मीठा अतर, मैं इसको अभी इसमें डाल दूंगी। ज़्यादा नहीं दीजिएगा तो फिर आ, वो कड़वा हो जाता है इत्र। ये देखिए अभी ग्रेवी पूरा आ, अच्छे से मिक्स हो गया है। मैं इसको अभी और फाइव मिनट्स के लिए ढक दूंगी। अभी देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा बेरेस्ता बना के रखी थी, जस्ट प्याज को स्लाइस करके काट के डीप फ्राइड। तो ये मैं ऑलमोस्ट आधा कटोरी आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा ये मैं इसमें स्प्रिंकल कर दूंगी, क्योंकि इसमें प्याज तो सिर्फ मैरिनेशन के टाइम ही डाली थी, तो अभी इसलिए बेरेस्ता, ताकि वो ग्रेवी में थोड़ा सा टेक्सचर आए। और मैं अभी इसको और फाइव मिनट्स के लिए ढक दूंगी। अभी देखिए पाँच से दस मिनट के बाद कितना अच्छे से तेल भी साइड से निकल गया है। तो मैं अभी इसको गैस बंद करके सेम पैन में ही, जिसमें सेम ही कढ़ाई में ढक के रख दूंगी for another ten minutes. Then मैं इसको सर्व करूंगी।